हेलो स्टूडेंट्स, आज हम CIS यानी स्वतंत्र राष्ट्रों का राष्ट्रमंडल पर चर्चा करेंगे। CIS का गठन सोवियत संघ के विघटन के साथ हुआ। जैसा कि आप सबको पता ही है, यूएसएसआर में पंद्रह गणराज्य थे। तो जब 1991 में यूएसएसआर का विघटन हुआ तो उसके साथ ही पंद्रह गणराज्य नए देश के रूप में विश्व मैप पर उभरे। इन पंद्रह गणराज्यों में से बारह देशों ने CIS का साथ लिया, यानी CIS के रूप में गठित हुए, और तीन देश थे जो बाल्टिक गणराज्य कहलाए और इन्होंने यूरोपीय संघ की मेंबरशिप ग्रहण की। ये लोग CIS के मेंबर नहीं बने। बाल्टिक गणराज्यों में तीन देश आते हैं, एस्टोनिया, लताविया और लिथुआनिया। इन्हें हम बाल्टिक गणराज्य इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बाल्टिक सागर के पास स्थित हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि आखिर इन देशों ने क्यों CIS की मेंबरशिप नहीं ली? ये पूर्वी यूरोप के वो देश थे जिनका ये मानना था कि यूएसएसआर ने इन पर इलीगल तरीके से कब्जा किया हुआ है और ये यूएसएसआर के सदस्य नहीं है। ये पूर्वी यूरोप के मेंबर्स थे, इसलिए इन्होंने यूरोपीय संघ की मेंबरशिप ली, CIS की मेंबरशिप नहीं ली। तो CIS के जो सदस्य बने वो बारह देश बने थे। CIS की फुल फॉर्म आपको वन नंबर के क्वेश्चन में आ सकती है। तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स, यानी स्वतंत्र राष्ट्रों का राष्ट्रकुल। ये इसका मैप आपको दिखाया हुआ है यहाँ पर कौन कौन से देश हैं जो CIS में आते हैं। Russia, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, ठीक है, Azerbaijan, Armenia, Moldova, Belarus, Ukraine आदि। ये CIS का एम्बलम है। CIS के एम्बलम में अगर हम देखें तो पीछे ब्लू कलर का बैकग्राउंड है जिस पर येलो कलर का सूरज, ये येलो कलर का सूरज है यहाँ पर, ठीक है, और ये आठ पोल्स हैं, फोल्डिंग पोल्स हैं, और ये आपसी एकता को और यूनिटी को दिखाते हैं, इक्वालिटी को दिखाते हैं, ठीक है। तो ये CIS का एम्बलम है जो कि ब्लू बैकग्राउंड पर येलो कलर का सूरज है जिसे कि एट फोल्डेड पोल्स ने घेरा हुआ है, जो कि इक्वालिटी, यूनिटी और पीस को प्रदर्शित करते हैं। ये इसका CIS का फ्लैग है। पीछे हम देखेंगे कि ये जो आता है आपका पीछे, ये जो blue colour background blue colour का है, ये CIS का वो एरियाज दिखाए गए हैं जो CIS के कंट्रीज हैं, कंट्री के घिरे हुए एरिया हैं, ठीक है, और उसके ऊपर CIS का एम्बलम है। तो ये इसका CIS का फ्लैग है।
CIS को रूसी राष्ट्रमंडल भी कहा जाता है। यूएसएसआर के विघटन के परिणाम स्वरूप ये अस्तित्व में आया, जैसे कि मैंने अभी बताया था। इसके तीन संस्थापक सदस्य हैं, बेलारूस, यूक्रेन और रूस। इसका गठन 8 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ, जब यूक्रेन, बेलारूस और रूस ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। ठीक है, तो इसका गठन कब हुआ? 8 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। लेकिन उस वक्त इसमें केवल ये तीन सदस्यों ने ही इस पर समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। बाद में उन्नीस सौ तिरानवे में CIS के चार्टर पर आठ सदस्य देशों ने और हस्ताक्षर किए। यूक्रेन ने इसके चार्टर की पुष्टि नहीं की क्योंकि ये रूस को अकेला यूएसएसआर का उत्तराधिकारी मानने के लिए तैयार नहीं था, इसलिए यूक्रेन ने इसके चार्टर पर कभी भी हस, कभी भी साइन नहीं की। यूक्रेन का यूक्रेन का मानना था कि यूएसएसआर का अकेला उत्तराधिकारी रूस नहीं हो सकता, तो उसने कभी भी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया और इस कारण उसने CIS के चार्टर पर भी हस्ताक्षर नहीं किए। CIS हालांकि 8 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को यूक्रेन, बेलारूस और रूस ने एक समझौते पर हस्ताक्षर करके CIS का गठन किया था, लेकिन इसकी जो औपचारिक घोषणा थी वो 21 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को हुई, जब आठ नए सदस्य देश इसमें शामिल हो गए और उन्होंने CIS के प्रोटोकॉल पर साइन किए और औपचारिक रूप से CIS अस्तित्व में आ गया। जॉर्जिया उन्नीस सौ तिरानवे में इसमें शामिल हुआ और इस तरह इसके बारह मेंबर्स हो गए। इसका हेडक्वार्टर मिन्स्क बेलारूस में है, बेलारूस में है मिन्स्क नामक शहर, और वहीं इसी उसी को इसका हेडक्वार्टर बनाया गया है। जो CIS का चार्टर है उसमें सदस्यता के नियम बताए गए हैं, यानी चार्टर में बताया गया है कि कौन CIS का मेंबर हो सकता है और कौन नहीं, और जो भी CIS का मेंबर बनेगा उसे CIS के रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, चार्टर में जो नियम दिए गए उनको फॉलो करना होगा। जो सदस्य चार्टर को स्वीकार करते हैं उन्हें पूर्ण सदस्य का दर्जा दिया जाता है, और जो इसे स्वीकार नहीं करते इसके चार्टर को, वो एज अ पार्टनरशिप मेंबर के रूप में काम करते हैं। तो जैसे कि मैंने भी बताया था कि यूक्रेन यूक्रेन ने कभी भी इसके चार्टर की पुष्टि नहीं की, तो यूक्रेन जो है वो इसका पूर्ण मेंबर नहीं बना कभी भी, वो बल्कि इसका सहयोगी सदस्य के रूप में उसने काम किया। ठीक है, तो जो सदस्य चार्टर को स्वीकारते स्वीकार करते हैं वो पूर्ण सदस्य कहलाते हैं, और जो नहीं स्वीकार करते वो एज अ सहयोगी मेंबर के रूप में काम करते हैं। जॉर्जिया, जिसने 1993 में CIS की मेंबरशिप ली थी, उसने 2008 में इसकी मेंबरशिप मेंबरशिप वापस ले ली, इसकी सदस्यता वापस ले ली, इससे हट गया और अब वो नाटो का सदस्य है। इसी तरीके से यूक्रेन ने भी, जो हमेशा ही एक सहयोगी मेंबर रहा, वो भी 2018 में पूरी तरीके से CIS से अलग हो गया। उसने इससे अपनी सहयोगी मेंबरशिप की जो मेंबरशिप थी वो भी वापस ले ली। तो अब हम देखते हैं कि इसके कितने मेंबर्स हैं। सदस्य रचना, इसके सदस्यों को हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं CIS के, एक पूर्ण सदस्य और दूसरे सहयोगी सदस्य। पूर्ण सदस्य कौन है? जो CIS के चार्टर को एक्सेप्ट करते हैं। और सहयोगी सदस्य कौन है? जो चार्टर को तो एक्सेप्ट नहीं करते, लेकिन उसके पार्टनरशिप की तरह काम करते हैं, उसके व्यापार में योगदान देते हैं। बाकी की ट्रेड जो है, बिज़नेस में, आपस में मार्केट शेयर करने में अपना पूरा सहयोग देते हैं, लेकिन उसके पूर्ण मेंबर नहीं बनते, क्योंकि जैसे ही वो उसके पूर्ण सदस्य बन जाएँगे, उन्हें उसके पूरे चार्टर को फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है? तो इसके पूर्ण मेंबर्स कौन कौन से हैं? अजरबैजान, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान, आर्मेनिया और माल्डोवा। इस तरीके से ये आठ सदस्य हैं जो पूर्ण मेंबर कहलाते हैं। दूसरी तरफ़ तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान इसके सहयोगी सदस्य हैं। ये दो सदस्य हैं जो सहयोगी सदस्य कहलाते हैं। इस तरह अब इसके 10 CIS के 10 सदस्य हैं, क्योंकि इसमें से जॉर्जिया और यूक्रेन निकल चुके हैं। हर क्षेत्रीय संगठन का अपना एक उद्देश्य होता है, उसी तरीके से CIS का भी एक उद्देश्य है। जैसे पहला, यूएसएसआर से प्राप्त दायित्वों का पालन करना। ज़ाहिर सी बात है, जितने भी CIS के मेंबर्स हैं वो पहले यूएसएसआर का ही एक अंग थे। तो इनका सबसे पहला जो उद्देश्य है वो ये है कि यूएसएसआर से जो भी इन्हें ड्यूटीज़ मिली, जो ये ड्यूटीज़ का पालन कर रहे थे, जो इन्हें उत्तर उत्तरदायित्व सौंपे गए हैं, ये उनका ईमानदारी से पालन करेंगे। दूसरा, सदस्य देशों में परस्पर सहयोग का विकास करना। हर क्षेत्रीय संगठन का मेनली उद्देश्य यही होता है कि वो परस्पर सहयोग का आपस में विकास करेंगे। आर्थिक एकता की स्थापना करना, निशस्त्रीकरण की नीति को प्रोत्साहन देना और सामूहिक सुरक्षा को प्रोत्साहन देना। ठीक है, तो CIS के ये मुख्य उद्देश्य है कि जिससे कि इनकी जो क्षेत्रीय संगठन है वो आर्थिक एकता की स्थापना करेंगे ताकि इनका आर्थिक विकास तेजी से हो सके। साथ ही निशस्त्रीकरण की नीति को प्रोत्साहन देंगे, क्योंकि यूएसएसआर ने शस्त्रीकरण पर जोर दिया था और उसका हाल ये हुआ कि यूएसएसआर का विघटन हो गया। तो इन्होंने अपना मुख्य उद्देश्य बनाया कि ये शस्त्रीकरण की होड़ में नहीं लगेंगे, हथियारों की होड़ में नहीं लगेंगे, बल्कि निशस्त्रीकरण की नीति का पालन करेंगे और साथ ही सामूहिक सुरक्षा को प्रोत्साहन देंगे, यानी एक की सुरक्षा सबकी सुरक्षा है और इस सुरक्षा में सभी एक दूसरे की मदद करेंगे और यूएसएसआर से मिले दायित्वों का पूरी तरीके से पालन करेंगे। ये CIS के मुख्य उद्देश्य हैं। इसके अलावा अंतर्राज्यीय व्यापार को आसान बनाने के लिए, अंतर्राज्यीय यानी CIS के मेंबर्स के बीच में व्यापार को आसान बनाने के लिए एक CIS अंतर्राज्यीय बैंक का गठन भी किया गया है, जो जरूरतमंद देश को लोन और ऋण जैसी सुविधा देता है। आर्थिक मामले निपटाने के लिए एक आर्थिक न्यायालय का गठन किया गया है, जो इन देशों के बीच के कोई आर्थिक डिस्प्यूट्स हो जाते हैं, विवाद हो जाते हैं, उसको निपटाता है। 2000 में CIS ने अपनी एक सामूहिक सुरक्षा परिषद बनाई, जिसका मुख्य उद्देश्य था सामूहिक रूप से आतंकवाद से लड़ना, क्योंकि ये मुख्य तौर पर मध्य पूर्वी एशिया के देश हैं।
और ये मुख्य रूप से आतंकवाद से घिरे रहते हैं। आतंकवादी जो घटनाएँ हैं वो यहाँ पर घटती रहती हैं। तो ये चाहते हैं कि हम सामूहिक रूप से आतंकवाद से लड़ें। ये CIS का मुख्य उद्देश्य है और इसी के लिए सामूहिक सुरक्षा परिषद का गठन किया गया। 2011 में आठ देशों ने मुक्त व्यापार समझौता यानी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए और जिसके द्वारा अब ये सदस्य देशों को आयात निर्यात शुल्क में छूट देते हैं और इस छूट की वजह से इनका व्यापार में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। ठीक है, तो मुक्त व्यापार समझौते के वजह से इनके व्यापार में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। CIS का अगर हम अब तक का इतिहास देखें, अब तक की कहानी देखें तो कई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने, मानवाधिकार समूहों ने मानवाधिकार हनन, सीमित नागरिक अधिकार और राजनीतिक स्वतंत्रता के ना होने को लेकर CIS और इसके सदस्यों की आलोचना की है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये कहीं ना कहीं साम्यवादी देश रहे हैं, साम्यवादी देश हैं और वही कम्युनिस्ट पार्टी का यहाँ पे दबदबा रहा है। तो इस कारण इनमें अधिकतर देशों में मानवाधिकार हनन है, नागरिकों को प्रॉपर अधिकार नहीं दिए जाते, जिसके कारण CIS और इसके मेंबर्स की आलोचना की जाती है। लेकिन हमें उम्मीद है कि जल्दी ही CIS अपनी इन कमियों को पूरा कर, दूर कर लेगा और यूरोपीय संघ, आसियान जैसे क्षेत्रीय संगठनों की तरह सफलता पाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा पूरा CIS का, जो कि एक न्यू टॉपिक जुड़ा है इस बार ट्वेल्थ क्लास में, जिसमें आपको मेनली ये सब याद रखना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका गठन कब हुआ, इसके मेंबर्स कौन है, सदस्य रचना कैसी है। ठीक है।